दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ हिंदी ग्रामर का पदबंध का मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 MCQs को। ये सारे MCQs को दोस्तों हम ट्रिक्स और कंसेप्ट्स के साथ सॉल्व करेंगे, ताकि जब आप इस वीडियो को बहुत अच्छे से पूरा देख लेते हैं, सारे ट्रिक्स और कंसेप्ट्स को सीख लेते हैं, तो आप बहुत ही आसानी से पदबंध के किसी भी क्वेश्चंस को देखते के साथ बिल्कुल राइट आंसर निकाल देंगे और बिल्कुल यहाँ पर आपको अच्छा से अच्छा मार्क्स मिलेगा पदबंध में। तो यहाँ पर मैं इस वीडियो को लेकर के आया हूँ इस उम्मीद के साथ कि आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे और पदबंध का टॉपिक आज और इसी वक्त आपका कंप्लीट हो जाएगा, कहीं भी और किसी चीज़ में भटकने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इस वीडियो को दोस्तों स्टार्ट करते हैं और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आसान से आसान शब्दों में पदबंध का पूरा टॉपिक आपका क्लियर हो जाए और आप आसानी से इसके सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाए। तो चलिए अब एक एक करके क्वेश्चंस पे आते हैं। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है, मेरा बेटा कल पटना जा रहा है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपको देखना है कि कौन सा अंडरलाइन किया हुआ है, उसका पदबंध बताना है। पदबंध क्या होता है, पदबंध के कितने भेद होते हैं, इन सारी चीज़ों को देखना है। तो आप हमारे कंप्लीट वीडियो के जो कंप्लीट चैप्टर्स है कंसेप्ट्स का, उसका एक वीडियो है, उसको आप देख सकते हैं। जो भी आपको Hindi A Hindi B course में जो भी चैप्टर्स पढ़ने हैं उसको एक सिंगल वीडियो में अच्छे से अच्छा कंसेप्ट का बताए हैं, तो आप कंसेप्ट वाला वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पर हम सिर्फ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और आंसर में ही मैं आपको सारे कंसेप्ट बताता चलूँगा, ठीक है, क्योंकि कंसेप्ट बताना चलूँगा तो खामोखा वीडियो और भी लंबा हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए, मेरा बेटा कल पटना जा रहा है। अब यहाँ पे अंडरलाइन क्या किया हुआ, मेरा बेटा। आपको एकदम माइंड में छाप लेना है, एक जो ट्रिक जो मैं आपको बता रहा हूँ माइंड में बिल्कुल एकदम कॉपी पेस्ट कर लीजिए। सबसे पहला काम करेंगे लास्ट वर्ड को देखेंगे, सबसे पहला काम करेंगे लास्ट वर्ड को देखेंगे, बाद में पूरा चीज़ को देखेंगे। यहाँ पे देखिए, मेरा बेटा कल पटना जा रहा है, यहाँ पे बेटा को देखिए और यहाँ पे मेरा हो गया, तो मेरा बेटा, असल में बेटा के बारे में बात कर रहा है, तो भाई बेटा क्या होता है, बेटा क्या होता है, तो बेटा संज्ञा होता है। राइट आंसर बिल्कुल संज्ञा हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मेरा बेटा, मेरी बेटी, उसका बेटा, उसकी बेटी, कोई भी रहे, आपको आंसर संज्ञा करना है, संज्ञा पदबंध करेक्ट हो जाएगा। लेकिन ध्यान देना है कि अंडरलाइन कहाँ पर किया हुआ है, अंदाजी किसी में कोई भी क्वेश्चन में मत करिएगा। आगे देखिए, अमन सुबह से शाम तक, देखिए सुबह से शाम में किया हुआ है। अब एक चीज़ आप समझिए, सुबह से शाम जो है ये आपका अव्यय है, ये कभी बदलता नहीं है। लड़का के साथ लिखिए, लड़की के साथ लिखिए, हमेशा उसको इसी तरह से लिखते हैं कि रोहन सुबह से शाम तक खेलता है, हम सुबह से शाम तक ये करते हैं। तो ये जो शब्द, ये जो पद है, ये अव्यय पद है, ये बदलता नहीं है, ये आपका फिक्स्ड रहता है। तो ये आपका हो जाएगा टू का ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। थ्री का देखिए, राकेश रात में पंखा बंद कर देता है। अब देखिए बंद कर देता है, तो यहाँ पे बंद कर देना क्या है, बंद कर देना एक क्रिया है, एक काम है। तो जब आप काम है तो आप इसका आंसर क्या करेंगे, ये क्रिया पदबंध। देखिए टेंशन लेने की बिल्कुल बात नहीं है, आप बस 50 MCQ को कर तो लीजिए, आपका सारा डाउट्स इसी वक्त यहीं पर कंप्लीट हो जाएगा। तो आप बस इसको ध्यान से देखते चलिए, नहीं समझ में आ रहा तो भी आप आगे बढ़ते चलिए, 10-20 क्वेश्चन के बाद आप खुद ब खुद आंसर करने लगेंगे। आगे देखिए, रोहन पढ़ाई करने के बाद अपने पापा का ऑफिस चला गया। ऑफिस चला गया, काम में चला गया, यानी दौड़ गया, चला गया। तो चला जाना क्या है, एक काम है, एक काम है तो क्या करेंगे, क्रिया पदबंध करेंगे। कल मैं और मेरी बहन मेला घूमने जाएंगे। अभी आपको बताया इसका बेटा उसकी बेटी कुछ भी रहे, यहाँ पे आपने क्या देखा, लास्ट में बहन के बारे में बात कर रहा है। मैं और मेरी बहन, यह ला ये एक पद का बारे में क्या है, मैं और मेरी बहन के बारे में बात कर रहा है। तो बहन भाई जो भी है, इसमें आप क्या करेंगे, ये करेंगे संज्ञा पदबंध। गलत करने का कोई सवाल नहीं है, डायरेक्ट आंसर होगा, लेकिन आपको अंडरलाइन पे ध्यान देना है। आगे देखिए, हम लोग पतंग उड़ाने, सॉरी यहाँ पे उड़ाने छत पर जाते हैं, छत पर जाते हैं, काम करते हैं, कोई काम है, क्रिया पदबंध। आगे है, अध्यापक ने कहा जो। अब देखिए लास्ट वर्ड क्या है, जो। लास्ट वर्ड जो, मतलब किसी चीज के बारे में बात कर रहा है, किसी व्यक्ति के बारे में बात कर रहा है, है ना। वो व्यक्ति का नाम नहीं लिखा हुआ है, उस व्यक्ति के बारे में सिर्फ बात हो रहा है। तो यानी उस व्यक्ति के बदले में ये जो को इस्तेमाल किए हैं, समझ में आ रहा है, यानी कि उस व्यक्ति के बदले में ही ना जो को इस्तेमाल किए है। अध्यापक ने कहा जो भी कल पढ़कर आएगा उसे इनाम मिलेगा, जो आएगा भाई उसको इनाम मिलेगा। वो किसी व्यक्ति के बारे में बात कर रहा है, यानी उस व्यक्ति के बदले ये शब्द को इस्तेमाल किया गया है। तो जब भी किसी व्यक्ति के बदले में इस्तेमाल करेंगे शब्द को तो ये हो जाएगा सर्वनाम। समझ में आ गया होगा सर्वनाम, ठीक है। आगे देखते हैं, रोहन और अमित फल लेने बाजार गया। बाजार गया, काम किया भाई, कोई काम किया। अब जो भी काम करेगा तो उसको यहाँ पर इनाम भी मिलेगा, तो काम करेगा तो एट का राइट आंसर हो जाएगा क्रिया पदबंध। आगे है, पीले कपड़े पहने हुए व्यक्ति मेरे मामा हैं। अब एक, अब इसको ध्यान से देखिएगा, अंडरलाइन कहाँ तक है, अंडरलाइन कहाँ तक है, ये अंडरलाइन यहाँ तक है, पीले कपड़े पहने हुए। अब पीला कपड़ा पहना हुआ कौन है भाई, ये व्यक्ति है। तो ये व्यक्ति का क्या कर रहा है, विशेषता ना बता रहा है, ये व्यक्ति का विशेषता बता रहा है कि भाई वो जो पीला कपड़ा पहने हुए है ना वो, तो वो इस व्यक्ति का विशेषता बता रहा है। तो जब इस व्यक्ति का विशेषता बता रहा है तो इसका आंसर क्या होना चाहिए, विशेषण। थोड़ा फास्ट जा रहे होंगे तो सॉरी, लेकिन मैं कोशिश करता हूं कि आपका समय बचा पाऊँ। आप मेरी सारी वीडियोस देखते होंगे तो आप गौर किए होंगे कि मैं कोशिश करता हूं कि आपका समय बचा पाए ताकि आप अच्छे से अच्छा पढ़ाई कर सके और कहीं और भी टाइम को इन्वेस्ट कर सके, इसीलिए मैं थोड़ा सा फास्ट पढ़ाता हूँ।
आगे देखिए, यहाँ पर हो गया टेन में देखिए, अंगूर के पेड़ पर लगे अंगूरों में से कुछ अंगूर हरे हैं। अब देखिए यहाँ पे लास्ट वर्ड कुछ है, कुछ के बारे में बात कर रहा है कि उतने अंगूर जो है उसमें से कुछ अंगूर हरे है, तो जो कुछ अंगूर है तो यानी कि आप क्या कर रहे हैं यहाँ पे अंगूर के बदले में उस वर्ड को यूज़ कर रहे हैं ना। आप क्या लिख रहे हैं कुछ को, तो जब भी कुछ रहे या थोड़ा सा बहुत रहे इसको क्या लिखेंगे, टेन में आप बिल्कुल लिखेंगे सर्वनाम लिखेंगे कि ये क्या है, सर्वनाम है कुछ। आगे देखिए, हरे पौधे से फल गिरा है, गिरा है, गिरना क्या है, गिरा, गिरना क्या है, क्रिया है, राइट आंसर हो गया। मेज पर रखी लाल गेंद, अब देखिए मेज पर रखी लाल गेंद, बहुत ध्यान से समझिएगा, लाल गेंद बोल रहा है, लाल गेंद, पीला बुक या फिर हरा मोबाइल जो रहे, ऐसा वर्ड में आपको एक चीज़ समझ में आना चाहिए कि ये जो है ये आपका क्या कर रहा है, ये विशेषण बता रहा है। ट्वेल्व में क्या कर रहा है, यहाँ पर मेज पर रखी लाल, ये ये अंडरलाइन आपका यहाँ तक होना चाहिए, मेज पर रखी लाल तक होना चाहिए, ठीक है। तो मेज पर रखी लाल का मतलब क्या हो गया कि ये जो गेंद की विशेषता बता रहा है, तो गेंद का विशेषता बताएगा तो ये क्या हो जाएगा राइट आंसर ट्वेल्व का, ट्वेल्व का राइट आंसर हो जाएगा विशेषण पदबंध, ठीक है। आगे देखिए, मेज पर रखी वह किताब अंकित किए। अब देखिए मेज पर रखी वह किताब, वो किसी किताब के बारे में बात कर रहा है, तो ये जब किसी किताब के बारे में बात कर रहा है तो इसका आंसर हो जाएगा सर्वनाम पदबंध, ठीक है। ये किसी अलग किताब के बारे में बात कर रहा है तो ये हो जाएगा सर्वनाम पदबंध। लाल और पीले फूल सभी को अच्छे लगते हैं, लाल और पीले ये क्या है, किसी का विशेषता है, लाल और पीले किसी का विशेषता है तो विशेषण पदबंध। आगे देखिए, रिया और राधा दोनों बहनें हैं, रिया और राधा, अब रिया और राधा क्या है, ये दोनों आपका संज्ञा है, रिया और राधा संज्ञा है तो राइट आंसर संज्ञा हो जाएगा। आगे है, वर्षा होते ही राम और मोहन भागते हुए घर पहुंचा। क्या लिखा हुआ, वर्षा होते ही राम और मोहन भागते हुए घर पहुंचा। भागते हुए यानी दौड़ते भागते भाई गया है, तो ये तो काम कर रहा है, तो ये हो गया क्रिया विशेषण। देखिए यहाँ पर अब एक चीज बता रहे हैं, क्रिया विशेषण पदबंध, यहाँ पे आपको क्रिया और क्रिया विशेषण वाला दो मिलता है, तो आपको एक चीज समझना होगा क्या होता है। देखिए यहाँ पर सिर्फ घर पहुंचा के बारे में बात नहीं हो रहा है, ये बोल रहा है भागते हुए पहुंचा, मतलब कि वो किस तरह से पहुंचा, भागते हुए। तो ये जो काम कर रहा है उसका विशेषता बता रहा है, भागना जो है वो उस काम का विशेषता बता रहा है। जैसे कि मैं बहुत तेजी से चलता हूँ, मतलब मेरा चलना का विशेषता क्या है, का ये तेजी, चलना का विशेषता क्या है, तेजी। मैं बहुत धीरे धीरे लिखता हूँ, तो लिखना का विशेषता क्या हो गया, धीरे धीरे। तो ये जो काम का विशेषता बता रहा है, इसलिए हम क्या लिखे, क्रिया विशेषण, काम का विशेषण है, है ना, भागते हुए, भाई कैसे गया, भागते हुए गया, तो ये हो जाएगा क्रिया विशेषण।
आगे है राजू और रामू का कहना है, कहना नहीं माना। रामू ने, तो राजू ने रामू का, अब देखिए राजू ने रामू का, तो राजू रामू क्या है, ये तो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा संज्ञा पदबंध। आगे है सुरेश से सभी प्रभावित हुए क्योंकि वह, अब सुरेश से सभी प्रभावित हुए क्योंकि वह सच बोल रहा था। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, अंडरलाइन क्या हुआ है, प्रभावित हुए क्योंकि, प्रभावित हुए क्योंकि, बस वहीं तक है, वह तक नहीं है, आगे कुछ भी नहीं है। तो 18 में आपका क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा अव्यय पदबंध। ये जो लिखा हुआ है प्रभावित हुए क्योंकि, ये शब्द कहीं बदलेगा नहीं, लिखने का तरीका हमेशा यही रहेगा। तो ये तो आपका हो जाएगा अव्यय में। अव्यय समझ में आ रहा है, संज्ञा है नहीं, सर्वनाम है नहीं, क्रिया है नहीं, विशेषण है नहीं, क्रिया विशेषण है नहीं, तो ये अव्यय तो पक्का होगा। आगे है तेज हवा आते ही पेड़ की पत्तियां गिरने लगी, काम हो रहा है, गिरना काम हो रहा है, तो 19 का हो जाएगा क्रिया पदबंध। छोटे होने के कारण मेरे भाई को सब प्यार देते हैं। अभी आपको पता है भाई बहन ऐसा कोई भी रहे तो संज्ञा पदबंध। नेक्स्ट है मुकेश का बेटा। अब देखिए मुकेश का बेटा जब बोल रहा है तो इसमें क्या होना चाहिए, संज्ञा पदबंध। ये सारी चीज़ों को तो आपको गलती करना ही नहीं है, ये सब जो इजी क्वेश्चंस है उसमें तो आपको गलती करने का सवाल ही नहीं है। नेक्स्ट है महंगाई होने के कारण आम आदमी का आजकल गुजारा नहीं होता। आप इसका गेस कर सकते हैं राइट आंसर क्या होना चाहिए, 22 का क्या होना चाहिए। देखिए आम, आम आदमी का आजकल, ये कोई ऐसा समझ में आ रहा है इस चीज़ का मतलब, आम आदमी का आजकल, ये बिल्कुल अलग सा चीज़ है, यानी कि ये हमेशा इसी तरह से यूज़ होता है, तो ये हो जाएगा अव्यय पदबंध। नेक्स्ट है बारिश होते ही सोनू पूजा और पूजा घर गए, घर गए मतलब कोई काम किए, ये हो जाएगा क्रिया पदबंध। नाव कभी नदी में नहीं डूबती, नाव कभी नदी में नहीं डूबती, तो ये भी क्या है, काम है, तो क्रिया पदबंध। माता सीता और लक्ष्मण भगवान राम के साथ वनवास गए। अब देखिए यहाँ पर ये क्या लिखा हुआ है, के साथ, ये लास्ट वर्ड पे ज़्यादातर गौर करिएगा, भगवान राम के साथ मतलब कि राहुल के साथ, राकेश के साथ, मेरे साथ, तुम्हारे साथ, तो ये चीज़ को जब अंडरलाइन कर रहा है तो ये पूरा जो पद है ये क्या होना चाहिए, ये होना चाहिए आपका अव्यय पदबंध। समझ में आ रहा है अव्यय क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पर यहाँ भगवान राम के बारे में बात नहीं हो रहा है, यहाँ बात हो रहा है कि उनके साथ के बारे में बात हो रहा है, उनके साथ के बारे में, राम के बारे में बात नहीं हो रहा है कि उनके साथ के बारे में, तो ये हो जाएगा अव्यय। आकाश में उड़ते पक्षी को, पक्षी सभी को भाते हैं। अब देखिए इसमें राइट आंसर क्या होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं। देखिए ध्यान दीजिए, आकाश में उड़ते पक्षी, लास्ट वर्ड पक्षी। अब ये जो बात कर रहा है ये किसके बारे में बात कर रहा है? ये पक्षी के बारे में बात कर रहा है। और जब ये पक्षी के बारे में बात कर रहा है तो ये हो जाएगा संज्ञा पदबंध। आगे है, सूरज डूबने से पहले हमें आ जाना चाहिए, हमें आ जाना चाहिए, तो 27 का क्या हो जाएगा? क्रिया पदबंध, आ जाना चाहिए काम है। राकेश गिर गया जिसके कारण वह रेस से हार गया। लास्ट वर्ड पे ध्यान दीजिए, वह क्या बोल रहा है, ये उसके बारे में बात कर रहा है, राकेश के बारे में ये बात कर रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ राकेश का नाम नहीं लिखा, तो नाम के बदला जो शब्द आ गया तो उसको क्या कहेंगे, ये हो जाएगा सर्वनाम। नेक्स्ट है, बच्चे विद्यालय से आते ही खेलना शुरू कर दिए। खेलना क्या है? क्रिया है, तो 29 का हो जाएगा क्रिया पदबंध। पेड़ के नीचे बैठा हुआ व्यक्ति बहुत भूखा है। 30 में क्या होना चाहिए? देखिए यहाँ पर आप अंडरलाइन पे पूरा पूरा फोकस करिएगा। पेड़ के नीचे बैठा हुआ किसके बारे में बता रहा है? व्यक्ति का विशेषता बता रहा है। व्यक्ति को अंडरलाइन नहीं किया है, गौर करिए, व्यक्ति को अंडरलाइन नहीं किया है। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए? पेड़ के नीचे बैठा हुआ ये व्यक्ति के बारे में उसका विशेषता बता रहा है। अरे भाई वो व्यक्ति जो पेड़ के नीचे बैठा हुआ है, तो ये विशेषता बताएगा, तो ये हो जाएगा विशेषण पदबंध। अब देखिए, चोरी की गई कुछ साइकिल पुलिस ने खोज ली। कुछ साइकिल हम बताए थे, कुछ, थोड़ा सा, ये सब किसके बारे में बता रहा है? ये आपका सर्वनाम के बारे में बता रहा है। 31 का बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है दयालु लोग। अब देखिए दयालु लोग यानी कि ये क्या हो रहा है, ये लोग के बारे में बात कर रहा है, ये लोग के बारे में। तो ये जो लोग के बारे में बात कर रहा है इसका मतलब क्या हो गया, ये संज्ञा के बारे में बात हो रहा है। गर्मियों में सभी ठंडे पानी में नहाना पसंद करते हैं। अब गर्मी में ठंडे पानी में, ठंडा पानी के बारे में बात हो रहा है, ठीक है, ठंडा पानी। तो 33 में क्या होना चाहिए राइट आंसर, ये हो जाएगा पानी के बारे में बात हो रहा है, लेकिन क्या है, पानी का विशेषता है ठंडा। ठंडा पानी मतलब कि पानी का विशेषता ठंडा, समझ रहा है आपको। यहाँ पे देखिए ठंडे पानी, ठंडे पानी मतलब ये पानी का विशेषता बता रहा है, तो ये विशेषण पद बंद हो जाएगा। आगे देखिए, सोहन से राजू ने पूछा क्या वह, यहाँ पे ने होगा, सोहन से राजू ने पूछा क्या वह मेरे साथ खेलने जाएगा, क्या वह मेरे साथ, क्या वह मेरे साथ, तो वह यानी कि किसी सर्वनाम के बारे में बात कर रहा है 34 में, ठीक है। यहाँ तक तो आपको क्लियर हो गया होगा सारी बातें। आपको अभी तक बहुत सारी चीज़ें तो समझ में आ गई होगी कि यहाँ पर बहुत सारे जो क्वेश्चंस है, बहुत सारी जो जो चीज़ें हैं वो समझ में आ गई कि डायरेक्टली आंसर कैसे निकल जाएगा। कुछ क्वेश्चंस में अभी भी डाउट है तो कोई बात नहीं, थोड़ा और क्वेश्चन देखते हैं, आपका डाउट वो भी क्लियर हो जाएगा। थोड़ा और और क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ देखिए, लाल गुलाब सबको पसंद है। अभी आपको पता है लाल गुलाब के बारे में बात हो रहा है, ठीक है। तो लाल गुलाब यानी गुलाब का विशेषता बता रहा है, तो जब गुलाब का विशेषता बताएगा तो ये हो जाएगा विशेषण पदबंध।
रितेश के पांच भाई बहन हैं। अब भाई बहन आपको बताए थे, भाई बहन रहेगा तो क्या लिखेंगे, संज्ञा पदबंध। आगे देखिए, रोहन खेल देखने मैदान की ओर गया होगा। अब मैदान की ओर गया होगा, इसका मतलब हो गया कि यहाँ पर ये क्रिया विशेषण हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा मैदान की ओर गया होगा। तो ये आपका, ये जो गया, गया क्या है, ये आपका गया जो है वो तो ये क्रिया है और क्रिया की विशेषता बता रहा है कि कहाँ गया होगा, तो मैदान की ओर गया होगा। बात समझ रहे हैं, क्रिया विशेषण क्यों होगा? देखिए यहाँ पर आपको समझना है कि मैदान की ओर गया होगा, गया तो ये हो गया क्रिया, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है क्रिया, लेकिन कोई पूछेगा भाई क्रिया की विशेषता, तो वो मैदान की ओर गया होगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका क्रिया विशेषण। आगे देखिए थर्टी सेवन में, थर्टी एट में देखिए, बाजार से फल लाने सोहन। सोहन कौन है भाई? सोहन यहाँ पर थर्टी एट में बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा संज्ञा पदबंध। पापा ने बच्चों से कहा कि जब तक मैं, जब तक मैं घर नहीं आ जाता तुम बाहर नहीं जाओगे। सॉरी, टाइपिंग मिस्टेक बहुत हो रहा है, हिंदी लिखना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है तो थोड़ा बहुत मिस्टेक हो जाता है। पापा ने बच्चों से कहा कि जब तक मैं घर नहीं आ जाता तब तक तुम नहीं जाओगे। अब देखिए बच्चों से कहा कि जब तक, अब ये क्या होना चाहिए, थर्टी नाइन में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अव्यय पदबंध। यहाँ पे आप देखिए बात को समझिए, बच्चों से कहा कि जब तक, इस शब्द को इस्तेमाल करने का तरीका समझिए। ये क्या है, संज्ञा पदबंध तो है नहीं, विशेषण है नहीं, क्रिया है नहीं, क्रिया विशेषण है नहीं, तो ये आपका सर्वनाम है नहीं, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, अव्यय। आगे है पीले रंग का कलम मोहित का है। अब पीले रंग का यानी कि कलम का विशेषता बता रहा है पीला रंग, तो पीला रंग कलम का विशेषता बता रहा है, तो विशेषण पदबंध बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। राम बाजार की ओर आया होगा, ये क्या है, काम कर रहा है, आया होगा, तो 41 का क्या हो जाएगा राइट आंसर, ये हो जाएगा क्रिया पदबंध। सीता किसी से अच्छे से बात नहीं करती इसलिए उसके पार्टी में कोई नहीं आया होगा। कोई नहीं, ये किसी व्यक्ति के बारे में बात कर रहा है, है ना, कि ये उस अच्छे से बात नहीं करती इसलिए उसके पार्टी में कोई नहीं आया होगा। तो 42 का राइट आंसर हो जाएगा आपका सर्वनाम पदबंध, ठीक है। आगे है आसमान में उड़ती चिड़िया। अब देखिए चिड़िया जो है आसमान में उड़ती चिड़िया, तो ये चिड़िया के बारे में बात कर रहा है, ठीक है, ये चिड़िया के बारे में बात कर रहा है, ये चिड़िया की विशेषता नहीं बता रहा है। तो चिड़िया के बारे में जब बात करेगा तो 43 का क्या हो जाएगा राइट आंसर, संज्ञा पदबंध।
वह होली में अपने दोस्त के साथ, अब देखिए के साथ लिखा हुआ है, इसमें कोई आप इस पदबंध को ध्यान से देखिएगा तो इसमें आपको कुछ समझ में आएगा कि ये भाई कहीं भी यूज़ करेंगे इसको डायरेक्टली ऐसे ही यूज़ करते हैं। तो ये तो देख के ही लग रहा है कि ये अव्यय है। तो 44 में आपका अव्यय बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा 44 का, यहाँ पे आपको कोई टेंशन की बात नहीं है। इतनी लगन से काम करने वाला राहुल, इतने लगन से काम करने वाला राहुल, तो यहाँ पर देखिए राहुल के बारे में बात हो रहा है तो 45 का क्या हो जाएगा राइट आंसर, ये हो जाएगा संज्ञा पदबंध। श्याम नदी में नहाते हुए पानी में डूब गया। अब डूब गया, डूब जाना एक काम है, तो डूब जाना भाई एक काम होता है क्रिया। उसके बाद है राधा की बहन राखी। अब देखिए राधा की बहन राखी, राखी के बारे में बात हो रहा है तो राखी कौन है, राखी तो लड़की है, तो ये हो जाएगा संज्ञा। कोई दिक्कत यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। सुबह से शाम, अभी आपको पता है सुबह से शाम आप डायरेक्टली अव्यय में कर दीजिएगा, इसमें कोई सोचने की बात नहीं है। आगे है तेज हवा चलने के कारण पेड़ों से पत्तियां गिरने लगी। गिरना एक काम है, क्रिया पदबंध, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पर धीरे धीरे चलते हुए सांप मेरे करीब आ पहुंचा। अब देखिए यहाँ पर अब आपको समझा देते हैं जो टॉपिक आपको जो ट्रिक्स है वो सब समझ लीजिए। धीरे धीरे चलते हुए, अब देखिए चलना तो एक क्रिया है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, चलना एक क्रिया है, लेकिन यहाँ पर ये जो धीरे धीरे है ये चलना का विशेषता बता रहा है, धीरे धीरे है ये जो जो है चलना का विशेषता बता रहा है। तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर, आप डायरेक्टली लिखेंगे कि ये जो धीरे धीरे चलना का विशेषता बता रहे हैं, इसलिए आप लिखेंगे क्रिया विशेषण। चलिए अब एक बार रिवाइज कर लेते हैं ताकि आप लोगों के सारे डाउट्स भी क्लियर हो जाएंगे। देखिए संज्ञा पदबंध में क्या होता है, ये संज्ञा की तरह काम करेगा। सर्वनाम में क्या होता है, ये सर्वनाम की तरह काम करेगा, यानी कि कुछ होगा, वह होगा, उसे होगा, जिसे होगा, ये होगा सर्वनाम। क्रिया विशेषण में क्या होता है, ये जो क्रिया होता है, जो काम हो रहा है उसका विशेषता, जैसे धीरे धीरे चलना, तेज भागना, तो उस तरह से क्या हो जाएगा, काम का विशेषता। और ये क्या हो जाएगा, क्रिया मतलब सिर्फ काम, जैसे चलता है, खाता है, पीता है, रोता है, हंसता है, गाता है, नहाता है, तो ये हो जाएगा आपका क्रिया पदबंध। अव्यय में आपको पता है कि जो बदलता नहीं, जैसे सुबह से शाम के साथ, ये सब क्या है, अव्यय में आता है। विशेषण में किसी चीज़ का विशेषता बताता है। तो ये सारे टॉपिक्स को बिल्कुल आपको अच्छे से माइंड में रखना है। उम्मीद करते हैं कि दोस्तों आपको इस वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ बेनिफिट हुआ होगा और बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में आई होगी कि किस तरह से काम चलता है और किस तरह से आप इसका राइट आंसर निकाल सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। हमारा मोटो है दोस्तों लर्न सिंपल लर्न ईजी, जितना हो सके ईजीएस्ट और सिंपलेस्ट वे में आपको समझाने की कोशिश करते हैं ताकि कम समय में आप बेस्ट से बेस्ट रिजल्ट गेन कर सके। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। हमारा वेबसाइट पर जरूर विजिट करिएगा, क्रैक माई CBSE, आपको वहां पर भी ये सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने का मौका मिल जाएगा। Thank you and have a nice day.